ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मुरली, 11 अक्टूबर दो हजार चौबीस दिन शुक्रवार की संपूर्ण मुरली मीठे बच्चे, बाप की याद के साथ साथ ज्यान धन से संपन्द बनो, बुद्धी में सारा ज्यान घूमता रहे तब अपार खुशी रहेगी, स्रिश्टी चक्र के ज्यान से तुम चक्रवर्ती राजा बनेंगे प्रश्णा किन बच्चों, मनुश्यों की प्रीत बाप से नहीं हो सकती है? उत्तर जो रौरव नर्क में रहने वाले विकारों से प्रीत करते हैं, ऐसे मनुश्यों की प्रीत बाप से नहीं हो सकती तुम बच्चों ने बाप को पहचाना है, इसलिए तुम्हारी बाप से प्रीथ है। उन्हें भी लिमिट मिली हुई है। ओम शान्ती। रुहानी बाप बैठ रुहानी बच्चों को समझाते हैं। रुहानी बच्चे याद की यात्रा में बैठे हुए हो। अंदर में यह ज्यान है ना कि हम आत्माय याद की यात्रा पर हैं। यात्रा अक्षर तो जरूर दिल में आना चाहिए जैसे वह यात्रा करते हैं हरिद्वार अमरनाथ जाने की यात्रा पूरी की फिर लौट आते हैं यहां फिर तुम बच्चों की बुद्धी में है कि हम जाते हैं शान्तिधा बाप ने आकर हाथ पकड़ा है हाथ पकड़ कर पार ले जाना होता है न कहते भी हैं हाथ पकड़ लो क्योंकी विशे सागर में पड़े हैं अब तुम शिव बाबा को याद करो और घर को याद करो अंदर में यहां आना चाहिए कि हम जा रहे हैं इसमें मुख से कुछ बोलना भी नहीं है अंदर में सिर्फ याद रहे बाबा आया हुआ है लेने लिए याद की यात्रा पर जरूर रहना है इस याद की यात्रा से ही तुम्हारे पाप कटने हैं तब ही फिर उस मन्जिल पर पहुँचेंगे कितना क्लियर बाप समझाते हैं जैसे छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता है न सदैव बुद्धी में हो कि हम बाबा को याद करते जा रहे हैं बाप का काम ही है पावन बना कर पावन दुनिया में ले जाना बच्चों को ले जाते हैं आत्मा को ही यात्रा करनी है हम आत्माओं को बाप को याद कर घर जाना है घर पहुचेंगे फिर बाप का काम पूरा हुआ बाप आते ही हैं पतित से पावन बना कर घर ले जाने पढ़ाई तो यहां ही पढ़ते हैं भल घूमो फिरो कोई भी काम काज करो बुद्धी में यह याद रहे योग अक्षर में यात्रा सिद्ध नहीं होती है योग सन्यासियों का है वह तो सब है मनुश्यों की मत आधाकल्क तुम मनुश्य मत पर चले हो आधाकल्क दैवी मत पर चले थे अभी तुमको मिलती है इश्वरिय मत योग अक्षर नहीं कहो, याद की यात्रा कहो आत्मा को यह यात्रा करनी है वह होती है जिस्मानी यात्रा, शरीर के साथ जाते हैं इसमें तो शरीर का काम ही नहीं आत्मा जानती है, हम आत्माओं का वह स्वीट घर है बाप हमको शिक्षा दे रहे हैं जिससे हम पावन बनेंगे याद करते करते तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है यह है यात्रा हम बाप की याद में बैठते हैं क्योंकि बाबा के पास ही घर जाना है बाप आते ही हैं पावन बनाने सो तो पावन दुनिया में जाना ही है बाप पावन बनाते हैं फिर नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार तुम पावन दुनिया में जाएंगे यह ज्यान बुद्धी में रहना चाहिए हम याद की यात्रा पर है हमको इस मृत्यू लोक में लोट कर नहीं आना है बाबा का काम है हमको घर तक पहुचाना बाबा रास्ता बता देते हैं अभी तुम तो मृत्यू लोक में हो फिर अमर लोक नई दुनिया में होंगे बाप लायक बना कर ही छोड़ते हैं सुखधाम में बाप नहीं ले जाएंगे इनकी लिमिट हो जाती है घर तक पहुचाना यह सारा ज्यान बुद्धी में रहना चाहिए सिर्फ बाप को याद नहीं करना चाहिए साथ में ज्यान भी चाहिए ज्यान से तुम धन कमाते होना इस स्रिष्टी चक्र की नौलेज से तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो बुद्धी में यह ज्यान है इसमें चक्र लगाया है फिर हम घर जाएंगे फिर नयसिर चक्र शुरू होगा यह सारा ज्यान बुद्धी में रहे तब खुशी का पारा चड़े बाप को भी याद करना है शान्तिधाम, सुखधाम को भी याद करना है 84 का चक्र अगर याद नहीं करेंगे तो चक्रवर्ती राजा कैसे बनेंगे सिर्फ एक को याद करना तो सन्यासियों का काम है क्योंकि वह इनको जानते नहीं है ब्रह्मा को ही याद करते हैं बाप तो अच्छी रीती बच्चों को समझाते हैं याद करते करते ही तुम्हारे पाप कट जाने हैं पहले तो घर जाना है यह है रुहानी यात्रा गायन भी है, चारों तरफ लगाए, फेरे फिर भी हर दम दूर रहे, अर्थात बाप से दूर रहे जिस बाप से बेहद का वर्सा मिलना है, उनको तो जानते ही नहीं कितने चक्कर लगाए है हर वर्ष भी कई यात्रा करते है पैसे बहुत होते हैं तो यात्रा का शौक रहता है यह तो तुम्हारी है रुहानी यात्रा तुम्हारे लिए नई दुनिया बन जाएगी फिर तो नई दुनिया में ही आने वाले हो जिसको अमरलोग कहा जाता है वहां काल होता नहीं जो किसको ले जाए काल को हुक्म ही नहीं है नई दुनिया में आने का रावन की तो यह पुरानी दुनिया है न तुम बुलाते भी यहां हो बाप कहते हैं मैं पुरानी दुनिया में पुराने शरीर में आता हूँ मुझे भी नई दुनिया में आने का हुक्म नहीं मैं तो पतितों को ही पावन बनाने आता हूँ तुम पावन बन फिर औरों को भी पावन बनाते हो सन्यासी तो भाग जाते हैं एक दम गुम हो जाते हैं पता ही नहीं पड़ता है कहां चला गया क्योंकि वह ड्रेस ही बदल लेते हैं जैसे actors रूप बदलते हैं कभी male से female बन जाते हैं कभी female से male बन जाते हैं यह भी रूप बदलते हैं सत्यूग में थोड़े ही ऐसी बाते होंगी बाप कहते हैं हम आते हैं नई दुनिया बनाने आधा कल्ब तुम बच्चे राज्य करते हो फिर ड्रामा प्लैन अनुसार द्वा पर शुरू होता है देवताएं वाम मार्ग में चले जाते हैं उन्हों के बहुत गंदे चित्र भी जगननात पुरी में हैं जगननात का मंदिर है यूं तो उनकी राजधानी थी जो खुद विश्व के मालिक थे वह फिर मंदिर में जाकर बंध हुए उनको काला दिखाते हैं इस जगतनात के मंदिर पर तुम बहुत समझा सकते हो और कोई इनका अर्थ समझा नहीं सकते देवता ही पूजय से पुजारी बनते हैं वह लोग तो हर बात में भगवान के लिए कह देते आपे ही पूजय, आपे ही पुजारी आप ही सुख देते हो, आप ही दुख देते हूं बाप कहते हैं मैं तो किसको दुख देता ही नहीं हूं यह तो समझ की बात है बच्चा जन्मा तो खुशी होगी, बच्चा मरा तो रोने लग पड़ेंगे कहेंगे भगवान ने दुख दिया अरे यह अल्पकाल का सुख दुख तुमको रावन राज्ज में ही मिलता है मेरे राज्ज में दुख की बात नहीं होती सत्योग को कहा जाता है अमर लो इनका नाम ही है मृत्यो लोग अकाले मर पड़ते हैं वहां तो बहुत खुशिया मनाते हैं, आयू भी बड़ी रहती है बड़ी में बड़ी आयू 150 वर्ष की होती है यहां भी कभी कभी ऐसे कोई की होती है परन्तु यहां तो स्वर्ग नहीं है न कोई शरीर को बहुत संभाल से रखते हैं तो आयू बड़ी भी हो जाती है फिर बच्चे भी कितने हो जाते हैं परिवार बढ़ता जाता है, विध्धी जल्दी होती है जैसे जाड से टाल-टालिया निकलती है पचास टालिया और उनसे और पचास निकलेंगी कितना बृध्धी को पाते हैं यहां भी ऐसे है, इसलिए इनका मिसाल बढ़के जाड से देते हैं सारा जाड खड़ा है, फाउंडेशन है नहीं यहां भी आदि सनातन देवी देवता धर्म का फाउंडेशन है नहीं कोई को पता ही नहीं देवताएं कब थे, वह तो लाखों वर्ष कह देते हैं आगे तुम कभी ख्याल भी नहीं करते थे बाप ही आकर यह सब बाते समझाते हैं तुम अभी बाप को भी जान गए हो और सारे ड्रामा के आदिमध्यंत, जुरेशन आदी सब को जान गए हो नई दुनिया से पुरानी, पुरानी से नई कैसे बनती है, यह कोई नहीं जानते अभी तुम बच्चे याद की यात्रा में बैठते हो यह यात्रा तो तुम्हारी नित्य चलनी है घूमो फिरो परंतु इस याद की यात्रा में रहो यह है रुहानी यात्रा तुम जानते हो भक्ती मार्ग में हम भी उन यात्राओं पर जाते थे बहुत बार यात्रा की होगी जो पक्के भक्त होंगे बाबा ने समझाया है एक शिव की भक्ती करना, वह है अव्यभिचारी भक्ती फिर देवताओं की होती है, फिर पांच तत्वों की भक्ती करते हैं देवताओं की भक्ती फिर भी अच्छी है क्योंकि उन्हों का शरीर फिर भी सतोप्रधान है मनुष्यों का शरीर तो पतित है न वह तो पावन है फिर द्वापर से लेकर सब पतित बन पड़े हैं नीचे गिरते आते हैं सीधी का चित्र तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है समझाने का जिन्न की भी कहानी बताते हैं न यह सब द्रिष्टान्त आदी इस समय के ही है सब तुम्हारे उपर ही बने हुए है भ्रमरी का मिसाल भी तुम्हारा है जो कीडों को आपसमान ब्राह्मन बनाते हो यहां के ही सब द्रिष्टान्त है तुम बच्चे पहले जिसमानी यात्रा करते थे अभी फिर बाप द्वारा रुहानी यात्रा सीखते हो यह तो पढ़ाई है न भक्ती में देखो क्या-क्या करते हैं सबके आगे माथा टेकते रहते हैं एक के भी आक्यूपेशन को नहीं जानते इसाब किया जाता है न सबसे जास्ती जन्म कौन लेते हैं फिर कम होते जाते हैं यह ज्यान भी अभी तुमको मिलता है तुम समझते हो बरोबर स्वर्ग था भारतवासी तो इतने पत्थर बुद्धी बने हैं उनसे पूछो स्वर्ग कब था तो लाखों वर्ष कह देंगे अभी तुम बच्चे जानते हो हम विश्व के मालिक थे कितने सुखी थे अब फिर हमको बेगर टू प्रिंस बनना है दुनिया नई से पुरानी होती है न तो बाप कहते हैं मिहंत करो यह भी जानते हैं माया घड़ी-घडी भुला देती है बाप समझाते हैं बुद्धी में सदैव यह याद रखो हम जा रहे हैं हमारा इस पुरानी दुनिया से लंगर उठा हुआ है नईया उस पार जानी है गाते हैं ना नईया हमारी पार ले जाओ कब पार जानी है वह जानते नहीं है तो मुख्य है याद की यात्रा बाप के साथ वर्सा भी याद आना चाहिए बच्चे बालिग होते हैं तो बाप का वर्सा ही बुद्धी में रहता है तुम तो बड़े हो ही आत्मा जट जान लेती है यह बात तो बरोबर है बेहत के बाप का वर्सा है ही स्वर्ग बाबा स्वर्ग की स्थापना करते हैं तो बाप की श्रीमत पर चलना पड़े बाप कहते हैं पवित्र जरूर बनना है पवित्रता के कारण ही जगडे होते हैं वह तो बिलकुल ही जैसे रौरव नर्क में पड़े हैं और ही जास्ती विकारों में गिरने लग पड़ते हैं, इसलिए बाप से प्रीत रख नहीं सकते हैं विनाश काले विप्रीत बुद्धी है न बाप आते ही हैं प्रीत बुद्धी बनाने बहुत हैं जिनकी रिंचक भी प्रीत बुद्धी नहीं है कभी बाप को याद भी नहीं करते हैं शिव बाबा को जानते ही नहीं है, मानते ही नहीं है माया का पूरा ग्रहन लगा हुआ है याद की यात्रा बिलकुल ही नहीं बाप मेहंत तो कराते हैं यह भी जानते हो सूर्यवंशी, चंद्रवंशी राजधानी यहां स्थापन हो रही है। सत्युगत रेता में कोई भी धर्म स्थापन होते नहीं। राम कोई धर्म स्थापन नहीं करते। यह तो स्थापना करने वाले बाप द्वारा यह बनते हैं। और धर्म स्थापक और बाप के धर्म स्थापना में रात दिन का फर्क है बाप आते ही हैं संगम पर जब की दुनिया को बदलना है बाप कहते हैं कलपकलप कलप के संगम युगे आता हूँ उन्होंने फिर युगे-युगे अक्षर रांग लिख दिया है आधाकलप भक्तिमार्ग भी चलना ही है तो बाप कहते हैं बच्चे इन बातों को भूलो मत यह कहते हैं बाबा हम आपको भूल जाते हैं अरेक बाप को तो जानवर भी नहीं भूलते हैं तुम क्यों भूलते हो? अपने को आत्मा नहीं समझते हो देह भिमानी बनने से ही तुम बाप को भूलते हो अब जैसे बाप समझाते हैं, वैसे तुम बच्चों को भी टेव आदत रखनी चाहिए भब के से बात करनी चाहिए ऐसे नहीं, बड़े आदमी के आगे तुम फंक हो जा तुम कुमारिया ही बड़े बड़े विद्वान, पंडितों के आगे जाती हो तो तुम्हें निडर हो समझाना है अच्छा, मीठे मीठे सिकील्धे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यसार एक बुद्धी में सदैव याद रहे कि हम जा रहे हैं हमारी नईया का लंगर इस पुरानी दुनिया से उठ चुका है हम हैं रुहानी यात्रा पर यही यात्रा करनी और करानी है दो किसी भी बड़े आदमी के सामने निर्भैता भब के से बात करनी है फंक नहीं होना है देही अभिमानी बनकर समझाने की आदत डालनी है वर्दान व्यर्थ वा माया से इनोसेंट बंदिव्यता का अनुभव करने वाले महान आत्मा भव महान आत्मा अर्थात सेंट उसे कहेंगे जो व्यर्थ वा माया से इनोसेंट हो जैसे देवताएं इससे इनोसेंट थे ऐसे अपने वो संसकार इमर्ज करो व्यर्थ के अविद्या स्वरूप बनो क्योंकि यह व्यर्थ का जोश कई बार सत्यता का होश यथार्थता का होश समाप्त कर देता है इसलिए समय, श्वास, बोल, कर्म सब में व्यर्थ से इनोसेंक बनो जब व्यर्थ की अविद्या होगी तो दिव्यता स्वत अनुभव होगी और अनुभव कराएगी स्लोगन फर्स्ट डिवीजन में आना है तो ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखो